हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों ये वीडियो मैंने खासकर डेडिकेट किया है उन बच्चों को जो class 12th class में हैं एंड वो सोच रहे हैं या फिर डिसाइड कर चुके हैं कि मुझे या तो ca या फिर cma या फिर cs जैसे प्रोफेशनल कोर्स में मुझे एडमिशन लेना है। तो एडमिशन अगर आप लेते हैं तो कौन सा एग्ज़ाम आपके लिए ठीक रहेगा, क्या उसका लास्ट डेट है, और मेरे मुताबिक यानी कि आपके santosh sir के मुताबिक कौन सा बेस्ट अटेम्प्ट आपके लिए रहेगा कमिंग जो अभी एग्ज़ाम है ट्वेल्थ क्लास का, उन बच्चों के लिए, उनके बारे में एक छोटा सा मेरा सजेशन है। जो अच्छा लगे आप वो करेंगे। मुझे पता है कि अगर आप इन तीन कोर्सेज में से कोई भी कोर्स के बारे में आप सोच रहे हैं तो आप अपने फ्यूचर को लेकर बहुत सीरियस हैं और आप सही डिसीजन लेंगे, मुझे विश्वास है। एक छोटा सा हेल्प मेरी तरफ से आपको सजेशन लेने में। फिलहाल मेरे बच्चे आप देखो, कुछ डेट मैंने लिखे हुए हैं हमारे CA, cma और cs वाले बच्चों के। CA foundation में लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन अगर आप मई 2022 अटेम्प्ट, साल में दो अटेम्प्ट होते हैं आपको पता होगा, एक मई एक नवंबर, तो मई 2022 अटेम्प्ट में अगर आपको एग्जाम देना है तो मेरे बच्चे 1 जनवरी 2022 तक आपको इसका रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। यानी कि ca institute के अंदर में आपको अपना फॉर्म फिल करना होगा इस समय तक। आप online भी कर सकते हैं, अगर इनकेस कोई दिक्कत होती है, आपको नहीं समझ में आता तो हमारे COC team को फ़ोन कीजिए, नंबर जो हमारे ऑफिस के उन पे, वो आपको पूरा गाइड करेंगे, आपका एडमिशन करा देंगे, आपको परेशान नहीं होना इनकेस आपको दिक्कत होती है तो, अदरवाइज खुद भी करा सकते हैं आप। तो 1 जनवरी 2022 for May 2022 attempt and 1 July 2022 तक एडमिशन करा सकते हैं अगर आप नवंबर अटेम्प्ट आप देना चाहते हैं तो। sir बेस्ट कौन सा होगा वो बताऊंगा, लेकिन उसके पहले मेरे बच्चे एक तो जो डाउट अक्सर जो बच्चों के आ रहे हैं, आपके आ रहे हैं, आपके रिलेटिव्स के आ रहे हैं, बहुत सारे डाउट्स जो मेरे पास पहुंच रहे हैं कि sir अगर मान लो मई 2022 अटेम्प्ट मुझे देना है और मैंने 1 जनवरी तक रजिस्ट्रेशन करा लिया, लेकिन जो ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम है अगर मान लो किसी रीजन से इस समय तक मेरा रिजल्ट नहीं आया, मेरा रिजल्ट नहीं आया क्योंकि कोविड का टाइम पीरियड चल रहा, हो सकता है कि एग्जाम आपका जो होगा उसके कुछ समय डिले हो जाए रिजल्ट आने में, तो क्या मैं ये अटेम्प्ट दे सकता हूँ? मेरे बच्चे हाँ, अगर ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम आपका जो अभी कमिंग है, अभी मार्च में आपका ऑलमोस्ट एंड हो जाएगा एग्ज़ाम, तो उसके बाद जो रिजल्ट आएगा मेरे बच्चे, अगर रिजल्ट इन एनी सर्कमस्टांसेज इस अटेम्प्ट के बाद आता है तो भी आप यहाँ पे एग्ज़ाम दे सकते हैं, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इंस्टीट्यूट ने एक नोटिफिकेशन निकाला है, उस नोटिफिकेशन में उन्होंने कहा है कि आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं अगर मान लो आपने ट्वेल्थ क्लास में आप पास हो गए और यहाँ भी पास हो गए तो फिर तो आप पास हो गए, लेकिन अगर आप ट्वेल्थ क्लास का जो एग्जाम आपने दिया था, जब उसका रिजल्ट आया तो पता चला कि आप फेल हो गए, मुझे पता आप नहीं होएंगे, बट मान लो अगर आप फेल हो गए और यहाँ पे आप पास हो गए तो आपका पास नहीं माना जाएगा। मतलब आपको ca foundation जो पास करना है वो ट्वेल्थ क्लास को पास करने के बाद ही करना है। इन शॉर्ट, अगर आपका मार्च वाले एग्जाम का रिजल्ट आया कि आप फेल हो गए तो यहाँ पे क्या आपके मार्क्स आए उससे कोई मतलब नहीं बनता, फिर आपको यहाँ पे आपको अटेम्प्ट देना पड़ेगा, मतलब ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद। समझे मेरी बात ना? तो जो आपका बच्चा इस बार आपका ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम दे रहा है और अगर वो ca foundation course में एडमिशन लेना चाहता है फॉर मई 2022, तो फर्स्ट जनवरी तक आपको एनी how registration कराना, फर्स्ट जनवरी तक, यहाँ तक, इस दिन तक आपके पास है। नवंबर 2020 के लिए फर्स्ट जुलाई आपका। ना एक सवाल आप मुझसे पूछ सकते हो कि sir आप मुझे बताओ कि हमें कौन सा अटेम्प्ट लेना चाहिए, मई 2022 या फिर आपका नवंबर 2022। मेरे बच्चे अगर मुझसे आप पूछोगे ना कि sir बेहतर क्या होगा, तो मैं देख रहा हूं कि यार अगर आपका मार्च मैं पूरा ले लेता हूं, मार्च मिड में थर्ड वीक तक अगर आपका एग्जाम होता है, चार पांच दिन मस्ती तो करोगे ही करोगे इतना पढ़ाई करने के बाद, तो मार्च आपका निकल गया, यानी कि अप्रैल, यानी कि एक महीना। एक महीने में मेरे बच्चे तैयारी करके और फिर आपका ca foundation पास करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, क्योंकि आपके जो accounts का भी सिलेबस है, आपके पास एक नया पेपर आएगा लॉ, अगर आपका मैथमेटिक्स का कितना बेस स्ट्रॉन्ग है मुझे उसके बारे में नहीं पता, अगर आप नॉन मैथ्स के बच्चे हैं तब तो ये अटेम्प्ट किसी भी हालात में आपके लिए एडवाइजेबल नहीं है। मैथ्स अगर आपका वीक है तो भी ये अटेम्प्ट एडवाइजेबल नहीं है, क्योंकि आपको मैथ्स में अच्छा खासा पढ़ना होगा। बहुत टफ सिलेबस नहीं है लेकिन मैथ्स आपको पढ़ना होगा कम से कम चार पाँच महीने। तो जो बच्चे ये वाले हैं जो मार्च में अभी एग्जाम जिनका होने वाला है मेरे बच्चे, मैं तो सजेस्ट करता हूँ, मैं तो सजेस्ट करता हूँ, मेरा पर्सनल सजेशन है कि सारे बच्चे इस अटेम्प्ट को ऑप्ट करें नवंबर 2022, क्योंकि एक्चुअली प्रोफेशनल कोर्स के अंदर में सिर्फ पास होना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चे नॉलेज गेन करना। आपके पास लॉ का पेपर है जो बिल्कुल कभी आपने नहीं पढ़ा, accounts अच्छे लेवल का accounts है जहाँ पे बहुत सारी बातें नई नई सीखने को मिलेगी आपको, नए नए अकाउंट सीखने को मिलेंगे आपका। आपके पास इकोनॉमिक्स है, आपके पास मैथमेटिक्स है, तो एक्चुअली कई चीज़ें नई हैं और वो उतनी सारी नई चीज़ें एक महीने में आपका कंप्लीट करना थोड़ा सा आपके लिए टफ हो सकता है। तो मेरा पर्सनल जो सजेशन आपके पास है कि ये डिग्री जो है CA, CMA, CS, ये आपका बहुत जल्दबाजी की डिग्री नहीं है। हम इसको बहुत बेहतर तरीके से इन डेप्थ नॉलेज लेके अगर करना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि नवंबर 2022 अटेम्प्ट के लिए आप अपीयर करें।
हाँ, हम में से कई सारे ऐसे बच्चे हैं, आपके कई सारे ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास का पूरा सिलेबस खत्म कर लिया है, जिनका मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग है पहले से, और वो कहते हैं कि यार मुझे तो सब कुछ हो चुका, बैठा बैठा हूँ घर में, कुछ करने को नहीं है। कई सारे ऐसे बच्चे मेरे साथ भी हैं जो CA foundation की तैयारी अभी से शुरू कर चुके हैं। तो ऐसे बच्चे जो बहुत बहुत फास्ट चलते हैं, बहुत उनको मज़ा आता फास्ट चलने में, आप चाहें तो मई 2022 अटेम्प्ट के लिए अपीयर कर सकते हैं। लेकिन अगेन कहना चाहूँगा कि अच्छा नॉलेज प्रॉपर तरीके से स्टडी करते हुए अगर आप CA foundation को पास करना चाहते हैं तो मेरे बच्चे मैं आपको सजेस्ट करूंगा नवंबर 2022 अटेम्प्ट को ऑप्ट कीजिए, ठीक है ना। खासकर जो बच्चे जिनके पास मैथमेटिक्स थोड़ा वीक है या मैथ्स आपका ट्वेल्थ क्लास में नहीं था, क्योंकि foundation में मेरे बच्चे आपको कुछ हद तक मैथमेटिक्स पढ़ना होगा, बहुत टफ नहीं है बट कुछ पढ़ना होगा जिसके लिए कम से कम तीन चार महीने आपको डिवोट करने ही पड़ेंगे। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा कि ऐसे बच्चे तो इसी अटेम्प्ट में जाए। ये अटेम्प्ट किन के लिए है जी? जो बिल्कुल फास्ट बच्चे हैं, जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास का कोर्स खत्म कर लिया है, जो अब खाली बैठे हुए हैं और अभी के टाइम को भी foundation में यूज कर सकते हैं, तो वो बच्चे आप यहाँ पे जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट डेट आपका ये है बच्चे एडमिशन कराने का आईसीआई साइट पे, आप खुद भी करा सकते हैं। अगर किसी तरीके की परेशानी है हमारे टीम को फ़ोन कीजिए, वो आपको कराएंगे, ठीक है ना। ये हमारा CA foundation का आपका सजेशन था। Now second हमारे पास कोर्स है, कोर्स है cma का। अगर cma के foundation में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो मेरे बच्चे इनका एग्जाम जून 2022 और दूसरा दिसंबर 2022 में होता है, जून एंड दिसंबर। यहाँ पे अगर आप जून अटेम्प्ट को लेना चाहते हैं तो थर्टी फर्स्ट जनवरी ये आपका लास्ट डेट है, और अगर आप दिसंबर अटेम्प्ट में जाना चाहते हैं तो थर्टी फर्स्ट जुलाई आपका लास्ट डेट है। sir दोनों में से या फिर जो CA, CMA और CS है, इनमें से कौन सा बेहतर कोर्स हमारे लिए होगा? मेरे बच्चे एक वीडियो ऑलरेडी मेरा यूट्यूब पे है कि CA, CMA, CS which one is better, आप उसको देख के आप पूरा कंपेयर कर सकते हैं। मैं उसका link भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसको देख के आप गेन कर सकते हैं। अभी तो मैं आपको अब ये मान रहा हूं कि आपने डिसाइड कर लिया है जी कि आपको क्या करना है और अब हमें कौन सा अटेम्प्ट देना चाहिए, मैं उनके बारे में से बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो मेरे बच्चे यहाँ पे अगर आप जून 2022 अटेम्प्ट के लिए जाना चाहते हैं तो थर्टी फर्स्ट जनवरी आपका लास्ट डेट है यहाँ पे एडमिशन कराने का, और अगर आप दिसंबर अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो thirty first July 2022 last date है रजिस्ट्रेशन कराने का। ना जो बच्चे cma के लिए आ रहे हैं उनके लिए कौन सा बेहतर होगा, कौन सा अटेम्प्ट अच्छा होगा? पर बच्चे आपके लिए तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप जून 2022 अटेम्प्ट को ही ऑप्ट करें।
क्योंकि अगर मैं मार्च का महीना आपका निकाल भी देता हूं तो अप्रैल है, मई है, जून का भी लगभग आपको आधा महीना मिल जाता है, तो लगभग ढाई महीने है और काफ़ी है। ढाई महीने foundation निकालने के लिए आप जो पढ़ाई किए हो एलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास में, उसमें कुछ नए अपग्रेडेशन ऐड करके, नए चीज़ें ऐड करके आप आराम से ढाई महीने, यहाँ पे एक महीना था ना, समझो ना मेरी बात, यहाँ पे एक महीना था, थोड़ा दिक्कत है, बट यहाँ पे ढाई महीने है, आप इजीली इसको कर सकते हैं, है ना। और अगेन आपके लिए भी रजिस्ट्रेशन खुद करा सकते हैं, कराइए। अगर कोई दिक्कत होती है, नहीं समझ में आता है, हमारी टीम को फ़ोन कीजिए, वो आपका रजिस्ट्रेशन करा के सब कुछ आपके हाथ में दे देगी, आपको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है ना। तो थर्टी फर्स्ट जनवरी को आपका जून अटेम्प्ट और आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई आपका यहाँ पे है ना। मैंने दोनों का आपको बता दिया, जो अच्छा लगे। आप बोलते नहीं सर मुझे दिसंबर देना है, दिसंबर दीजिए, कोई बात नहीं, आपकी मर्जी है, आपकी लाइफ है, आप अच्छे से जानते हैं कि क्या बेहतर आपके लिए होगा। लेकिन आप दो ढाई महीने का टाइम पीरियड है जिसमें कि आप इसको कवर अप कर सकते हैं, ठीक है ना। नाउ आ, क्या विदाउट रिजल्ट में अगर मान लो जून 2022 अटेम्प्ट के लिए हमने फॉर्म फिल किया है और मान लो इस समय तक ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट नहीं आया तो फिर क्या होगा मेरे बच्चे? एक तो जून तक रिजल्ट हमेशा आ जाएंगे, कंफर्म्ड है, बट इन केस नहीं आता है तो फिर आप ये अटेम्प्ट नहीं दे सकते। याद रखना, सीएमए इंस्टीट्यूट कहता है कि भैया कि आपका विदाउट रिजल्ट जो है ना आप अपीयर नहीं कर सकते। अगर आपने इस इसके लिए फॉर्म फिल किया है, लेकिन अगर मान लो कि आपका रिजल्ट उस समय तक नहीं आता है, नहीं आता है तो फिर आपको दिसंबर अटेम्प्ट में वो आपका फॉरवर्ड कर देंगे, दिसंबर अटेम्प्ट आपको देना पड़ेगा। क्लियर है इस बात को? Yes sir. इनके लिए हमने क्या सजेस्ट किया कि मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे ऑप्ट करें, जो cma करना चाहते हैं उनके लिए क्या जी ये ऑप्ट किया आपका, है ना। कौन सा बेहतर होगा कौन सा नहीं होगा, इसके लिए मैंने बताया, एक वीडियो ऑलरेडी मैंने बना के आपके लिए रखा हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी link है, आप उसको देखेंगे, आपको बातें सारी समझ में आ जाएंगी, आप बेहतर डिसीजन ले सकते हैं। फिर हमारा तीसरा प्रोफेशनल कोर्स है मेरे बच्चे cs का। cs में foundation ना होकर सी सेट होता है, और इसका आपका अगर मई 2022, इसके एक साल में चार अटेम्प्ट होते हैं, फोर अटेम्प्ट होते हैं, है ना, हर एक तीन तीन महीने पे। वहां पे उनके दो दो अटेम्प्ट है ना, इनके चार अटेम्प्ट होते हैं, चार अटेम्प्ट आपका। तो यहाँ पे अगर आपका मई 2022 में एग्जाम अगर आप देना चाहते हैं तो फिफ्टींथ अप्रैल यहाँ पे लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का, फिफ्टींथ अप्रैल, फिफ्टींथ अप्रैल आपका, ठीक है ना। तो ये बातें आप ध्यान में रखेंगे, बाकी आप डिसीजन लीजिए, अच्छे से डिसीजन लीजिए। इनकेस कोई डाउट और उठता है, मेरे जो ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं, और अगर कोई या कोई आपके रिलेटिव है जो कि अभी डाइसी है कि क्या करे क्या ना करे, तो आप इस वीडियो के कमेंट में अपना कमेंट लिखें, हम उसको रिप्लाई करने की कोशिश आपको करेंगे। अल्टीमेट टारगेट, बेहतर डिसीजन लें, प्रोफेशनल कोर्स याद रखना, जल्दबाजी के काम नहीं है मेरे बच्चे, ये प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ जो हम लोग बढ़ते हैं ना, वो जल्दी से सक्सेस को पाते हैं। यहाँ पे हमें मजबूरी मजदूरी नहीं करना, 24 घंटे काम नहीं करना, हमें जितना काम करना है क्वालिटेटिव काम करना है, स्ट्रेटेजिकली प्लान करके काम करना है। गोल डिसाइड पहले होता है, टारगेट डिसाइड होता है और फिर वो कंटिन्यूस बेसिस उस पर काम करना, डिग्री हमारे पास आती है। बाकी आप करें, पढ़ाई करें, इनकेस कुछ डाउट तो कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं आपका रिप्लाई करूंगा, मैं या मेरी टीम आपको रिप्लाई करेगी। आप सबको ऑल द बेस्ट बच्चे, thank you and thank you and thank you, all the best. Hello बच्चों, कैसे हैं आप? मैं CA CMA Santosh Kumar. मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC Education Private Limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन, हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh Bhaiya, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Anshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the CMA Finance.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो classes में बैठे हो, आप लाइव classes में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता हूँ।
Thank you Santosh sir, thank you team.
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।